तो ही हेलो एवरीवन विशाल here. तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा renegade Immortal episode 12। तो गाइस आज से मैं daily by daily renegade Immortal के वीडियोस को डाला करूंगा। कुछ प्रॉब्लम्स के कारण मैं इस सीरीज के वीडियोस को नहीं डाल पा रहा था, लेकिन आज से डेली बाय डेली वीडियोस आया करेंगी और कल से हमारी नॉवेल की वीडियो दो बजे से चार बजे के बीच में आ जाएंगी। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि एम्परर स्पिरिट ने हेवनली पिल का उपयोग करते हुए डाउलिंग को अपनी पूरी ताकत लगाकर वहां से बचाकर एक अजीब से वर्ल्ड में टेलीपोर्टेशन रास्ते भाग गए थे और उस वर्ल्ड में सारी चीजें अस्त व्यस्त थी। गाइस हम उस वर्ल्ड को फॉरेन वर्ल्ड बुलाएंगे। फॉरेन वर्ल्ड में एक स्पेस दरार थी, वहां पर एम्परर स्पिरिट ने उस हेवनली पिल को लेकर सीधे घुस गए थे। वहां पर जो जाइंट डेमन क्लैन का वो बंदा था वो भी उनका पीछा करते करते उस दरार के पास चला गया था और जैसे वो दरार के पास गया था, दरार के पास एक काफी खतरनाक सक्शन फोर्स थी और वह तुरंत समझ जाता है कि यह क्या है, इसलिए वह तुरंत अपनी पावर्स का उपयोग करता है और काफी मेहनत करने के बाद वो उस सक्शन फोर्स से अलग हो जाता है, क्योंकि वह स्पेस दरार काफी ज्यादा डेंजरस थी। ऐसा माना जाता था कि स्पेस दरार के अंदर जो भी चला जाता है वो कभी भी जिंदा वापस लौट कर नहीं आ पाता। आज तक जितने भी पावरफुल ह्यूमंस कल्टीवेटर इस फॉरेन वर्ल्ड के स्पेस दरार के अंदर घुसने की हिम्मत की है वो आज तक वापस ही नहीं आ पाए हैं, ना ही उनकी सोल का आता पता चला है। एक बार एक ट्राइब के बहुत ही पावरफुल एल्डर्स को इस स्पेस दरार के अंदर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भेजा गया था कि आखिर यह फॉरेन वर्ल्ड में इस स्पेस दरार बनती कहाँ से है और इसके अंदर आखिर है क्या, लेकिन वो सारे एल्डर्स का कुछ भी अता पता नहीं चला कि आखिर वो लोग उस स्पेस दरार में गायब कहाँ से हो गए। और फॉरेन वर्ल्ड में एक ही स्पेस दरार नहीं होती है, बहुत सारी स्पेस दरारें हैं जिनके अंदर कल्टीवेटर जाने की कभी हिम्मत भी नहीं करते। उसके बाद वो जाइंट डीमन क्लैन का बंदा वहां से चला जाता है। उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है उस स्पेस दरार के अंदर जहां पर Wang Lin की पूरी बॉडी डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। अब उसकी केवल सोल ही बची थी और उसकी सोल को बचाता और उसकी सोल को बचाया था एम्परर स्पिरिट ने। एम्परर स्पिरिट ने Wang Lin की सोल को बचाने में अपनी पूरी ताकत खत्म कर दी, जिसके कारण वो एक बहुत ही बड़े डीप स्लीप के अंदर चले गए थे। वहां पर जो Wang Lin था अब उसकी सोल वहां पर एक अजीब से कवच के अंदर जिसे हेवनली पिल बनाया था, वह Wang Lin की सोल उस अजीब से स्पेस वर्ल्ड में घूम रही थी। तो गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि Wang Lin की तो पूरी बॉडी डिस्ट्रॉय हो चुकी है, अब उसकी केवल सोल ही बची है, तो क्या यहाँ पर नॉवेल जल्दी खत्म हो जाएगा? तो गाइस ऐसा नहीं है, वांगलिंग अब एक न्यू बॉडी की तलाश करेगा जिसमें वो अपनी सोल को डालेगा। तो चलिए आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। वांगलिंग की सोल उस अजीब से स्पेस वर्ल्ड में पूरी तरह से घूम रही थी, जहां पर कुछ दिन बीतने के बाद स्पेस वर्ल्ड में अचानक से बहुत सारी रोशनियां चमकने लगती हैं और वहां पर बहुत सारे भयानक भयानक क्रिएचर सीधे वांगलिंग के चारों तरफ घूमने लगते हैं। और गाइस इस स्पेस वर्ल्ड मतलब जो भी उस स्पेस दरार के अंदर आता था, मतलब उसकी पूरी बॉडी समझिए खत्म, केवल अब उसकी सोल ही बचती थी। और यहाँ पर जब वांगलिंग की बॉडी आई थी तो वो पूरी तरह से पहले ही नष्ट हो चुकी थी, पर एम्परर स्पिरिट ने अपनी पूरी ताकत का उपयोग करते हुए वांगलिंग की सोल को बचा लिया था। अब ये सारे जो दानव थे जिन लोगों ने वांगलिंग की सोल को घेरा हुआ था, वह इस वर्ल्ड में सोल को मारकर खाते थे। और वहां पर जितने भी खतरनाक खतरनाक क्रिएचर होते हैं वह सीधे वांगलिंग की सोल पर अटैक कर देते हैं। पर अचानक से वांगलिंग की सोल के अंदर से बहुत ही खतरनाक लाइट निकलती है और सीधे वहां पर जितने भी वो खतरनाक सोल खाने वाले क्रिएचर थे तुरंत वहीं पर मारे जाते हैं और तुरंत उन सारे लोगों की सोल वांगलिंग की बॉडी में समाने लगती है, जिससे वांगलिंग की सोल की पावर बढ़ने लगती है। वहां पर वांगलिंग की सोल की पावर और वांगलिंग की सोल का भी साइज बढ़ता जा रहा था। और कुछ टाइम बाद वांगलिंग को होश आता है। जब वांगलिंग की सोल अपनी आंखें खोलती है तो उसे कुछ भी याद नहीं होता। गाइस यहाँ पर वांगलिंग की यादें चली जाती हैं, पर वहाँ पर वांगलिंग को काफी ज्यादा भूख लगने लगती है। अब यहाँ पर वांगलिंग की केवल सोल ही बची थी, क्योंकि इस वर्ल्ड में केवल सोल ही सोल थी। वहाँ पर जो वांगलिंग होता है वो अपनी चारों तरफ देखता है कि बहुत सारे क्रिएचर्स आपस में फाइट कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर बहुत ही कम क्रिएचर वांगलिंग पर अटैक करने की कोशिश कर रहे थे। वांगलिंग को बहुत ही ज्यादा भूख लगी थी, इसीलिए वो तुरंत उन क्रिएचर्स पर अटैक कर देता है। वांगलिंग बहुत ही खतरनाक तरीके से उन सारे सोल्स क्रिएचर को मारे जा रहा था और जैसे जैसे वो सारे सोल्स क्रिएचर मर रहे थे उनकी सोल तुरंत वांगलिंग की बॉडी में आ जा रही थी, जिससे वांगलिंग की भूख भी मिट रही थी। और वहां पर वांगलिंग की सोल का भी साइज और उसकी पावर भी बहुत ही ज्यादा बढ़ती जा रही थी। वहां पर जितने भी क्रिएचर्स थे वो वांगलिंग का सामना ही नहीं कर पा रहे थे। और ऐसे कुछ दिन बाद वांगलिंग को अपनी यादें धीरे धीरे वापस मिलने लगती हैं। वहां पर वांगलिंग को ये सारी चीजें आने लगती हैं कि उसने 16 साल अपनी माता पिता के साथ कितनी अच्छी जिंदगी बिताई। इसी वहां पर वांगलिंग को काफी ज्यादा गुस्सा आता और कहता है, टैंगुआन मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, मैं तुझे आकर अपने हाथों से ही मारूंगा। वहां पर वांगलिंग काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा था, लेकिन उसे एहसास होता है कि अब उसकी केवल सोल ही बची थी।
और कुछ टाइम बाद वांगलिंग की पूरी यादें वापस आ जाती हैं। वांगलिंग जब उन सारे सोल्स क्रिएचर्स को मार रहा था तो उसकी पावर भी बढ़ती जा रही थी। वहाँ पर वांगलिंग यह देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश भी हो रहा था। इसीलिए वहाँ पर वांगलिंग अब कई दिनों तक उन सभी सोल्स क्रिएचर को मारता है। वहाँ पर ऐसा कोई भी सोल क्रिएचर नहीं था जो वांगलिंग का सामना कर सके। वहाँ पर वांगलिंग की सोल की पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी थी। वह किसी देवता के समान लग रहा था। वहाँ पर वांगलिंग को एहसास हो जाता है कि यहाँ पर जितने भी सोल्स क्रिएचर हैं, वो जैसे जैसे मरते जा रहे हैं, वांगलिंग की पावर काफ़ी खतरनाक होती जा रही है। पर एक दिन वांगलिंग ऐसे ही शिकार करते हुए जा रहा था। वांगलिंग को वहाँ पर एक काफ़ी खतरनाक आभा महसूस होती है, जिसकी पावर उसकी सोल के लेवल की बराबर ही थी। वहाँ पर वांगलिंग सोचता है, क्या यहाँ पर और भी ऐसी पावरफुल सोल्स हैं? वहाँ पर वांगलिंग वहाँ पर उन सोल्स की एरिया में इंटर करता है। वांगलिंग को तब एहसास होता है कि इन सारी सोल्स की पावर लगभग उन्हीं के बराबर थी। वहाँ पर उन सोल्स से वांगलिंग कम्युनिकेट करता है तो उसे पता चलता है इस वर्ल्ड से बाहर जाने का कोई भी रास्ता नहीं है। और जब वांगलिंग ने उन सभी सोल से कम्युनिकेट किया था गाइस इस वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पावरफुल वांगलिंग के अलावा तीन और सोल्स हैं। वहाँ पर वांगलिंग को पता चला था कि वांगलिंग को अगर इस वर्ल्ड से बाहर जाना है तो इस वर्ल्ड को उसे नष्ट करना पड़ेगा और यहाँ पर एक उसे भी स्पेस दरार बनानी पड़ेगी जैसे एकदम सेम टू सेम बाहर बनती है। लेकिन उस आत्मा ने वांगलिंग को बताया था कि इस वर्ल्ड को तोड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, पर वांगलिंग यह डिसाइड करता है कि वह इस वर्ल्ड को तोड़कर ही रहेगा। वहाँ पर वांगलिंग अपनी पूरी ताकत लगाता है और वहाँ पर वो भी अपना एक डोमेन एरिया बना लेता है। वहाँ पर वांगलिंग लगातार उस स्पेस वर्ल्ड पर अटैक किए जा रहा था। वांगलिंग के उस वर्ल्ड पर अटैक करने से बहुत सारी स्पेस दरारें बनना शुरू हो गई थी और गाइस ये सारी दरारें बाहर बन रही थी, ना कि अंदर। वांगलिंग जिस वर्ल्ड में था उसके अंदर उसे दरारें बनाने थी और हमें यहाँ पर पता चलता है कि इस वर्ल्ड में जैसे जैसे फाइट्स बढ़ती हैं और कोई बहुत ही ज़्यादा पावरफुल कल्टीवेटर या कोई बहुत ही ज़्यादा पावरफुल स्पीसीज यहाँ से इस वर्ल्ड से टकराती है तो फॉरेन वर्ल्ड में जाकर स्पेस दरारें बनती हैं। वहाँ पर वांगलिंग ऐसा करता ही रहता है। वांगलिंग उस वर्ल्ड के ऊपर लगातार अटैक्स किए जा रहा था और कई साल तक वह लगातार अटैक्स कर रहा था, जिससे फॉरेन वर्ल्ड में बहुत सारी स्पेस दरारें बनने लगती हैं और स्पेस दरारों के बनने से वांगलिंग की बॉडी से उसकी सोल एनर्जी भी बाहर निकल रही थी। वो सारी सोल एनर्जी एनर्जी का फॉर्म ले रही थी, ट्रीजर्स का फॉर्म ले रही थी, जिन्हें बाहर फॉरेन वर्ल्ड के कल्टीवेटर्स आ आ लूट रहे थे या उन्हें किसी ट्रीजर्स में उपयोग कर रहे थे या वो अपनी साधना को बढ़ा रहे थे। और यहाँ पर हमें सात साल बाद का सीन दिखाया जाता है।
और गाइस मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो वांगलिंग है वह जिस वर्ल्ड में कैद है, अगर वहाँ पर वो सौ साल बिताएगा तो बाहर के एक साल होंगे, यानी अब सात साल बीत चुके हैं। वांगलिंग लगातार सात सौ सालों से उस वर्ल्ड पर अटैक किए जा रहा था, जिसे अब फॉरेन वर्ल्ड का भी एकदम कांपने लगा था पूरा फॉरेन वर्ल्ड। अब बहुत सारी कल्टीवेटर्स को ऐसा लगने लगा था कि अब ये फॉरेन वर्ल्ड ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाएगा, क्योंकि वांगलिंग लगातार सात सौ सालों से उस वर्ल्ड पर अटैक किए जा रहा था और उस वर्ल्ड से ही जैसे ये फॉरेन वर्ल्ड जुड़ा हुआ था। बहुत सारे हाई रैंक के देशों ने फॉरेन वर्ल्ड की जांच के लिए बहुत सारे कल्टीवेटर्स को भेजा था, लेकिन उन्हें भी कुछ नहीं पता चला था, क्योंकि उनका अनुमान था कि फॉरेन वर्ल्ड तो ख़त्म होता है, लेकिन उसे ख़त्म होने में लगभग हज़ार साल तो लगते ही हैं। लेकिन ये फॉरेन वर्ल्ड तो बहुत ही ज़्यादा अजीब है। इस फॉरेन वर्ल्ड को बने हुए भी बहुत ही ज़्यादा समय नहीं हुआ था और ये फॉरेन वर्ल्ड पूरी तरह से जैसे लग रहा था पता नहीं कब ये फॉरेन वर्ल्ड गिर जाए। और फॉरेन वर्ल्ड में इतना ज़्यादा खतरा हो गया कि वहाँ पर जितने भी कल्टीवेटर फंसे थे, मतलब बाहर का टेलीपोर्टेशन जाने का भी रास्ता बंद हो गया था। उस फॉरेन वर्ल्ड में कुछ टेलीपोर्टेशन जगह थी जो केवल एक लिमिटेड टाइम के लिए और कुछ स्पेसिफिक टाइम पर ही खुलती थी। पहले कोई भी बंदा नॉर्मली फॉरेन वर्ल्ड में जिसके पास एंट्री होती थी वो जा आ सकता था, लेकिन इन अटैक्स की वजह से जहां पर एक पोर्टल खुलता था और उस पोर्टल के रास्ते ही कल्टीवेटर्स आते थे और जाते थे। अब कोई भी बंदा नॉर्मली फॉरेन वर्ल्ड इसमें नहीं आ सकता था। और गाइस ये जो foreign world giant demon clan के अंदर आता था, उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है। और गाइस यहाँ पर सात साल बीत चुके हैं, उसके बाद हमें सीन शिफ्ट किया जाता है दो बंदे की तरफ जो फॉरेन वर्ल्ड में ही थे। और ये दोनों बंदे चोर थे जो इस फॉरेन वर्ल्ड में कल्टीवेटर्स को मारकर उनकी सारी चीजें चुरा लेते थे। और ये दोनों जो चोर थे वो फाउंडेशन एस्टेब्लिश रियलम पर थे और यहाँ पर वो चुपके से किसी ना किसी कल्टीवेटर को हमेशा मार देते थे और उनके सारे ट्रेजर्स को लूट लिया करते थे। ये दोनों चोर इधर उधर ऐसे ही घूमकर अपने शिकार का इंतजार कर रहे थे। और हमें दिखाया जाता है एक बंदे को जिसका नाम होता है माइलिंग, जो फैन देश से था। इसकी क्षमताएं तो ज़्यादा नहीं थी, पर ये वार गॉड साइन का मेंबर था जिसे कुछ मिशंस के लिए इस फॉरेन वर्ल्ड में भेजा गया था। इनकी वार गॉड साइन जब ये लोग इस फॉरेन वर्ल्ड में आए थे तो इनके कुल 50 मेंबर थे, लेकिन अब 10 से भी कम मेंबर्स बचे हुए थे। यहाँ पर कुछ अजीब से घटनाओं के द्वारा मारे गए थे और कुछ स्पेस दरारों द्वारा। और वहां पर हमें दिखाया जाता है माइलिंग की तरफ, जो मन ही मन सोच रहा था कि अब कुछ टाइम बाद यहाँ पर पोर्टल खुलने वाला है और हमें यहाँ से फिर से अपने किंगडम जाने का मौका मिलेगा। और वह मन ही मन सोचता है कि लेडी टांग, पता नहीं तुम जिंदा भी होगी या नहीं, पूरे पचास साल बीत चुके हैं और मैं पचास सालों से इसी फॉरेन वर्ल्ड में था, मेरी कल्टीवेशन भी नहीं बढ़ी, लेकिन मैं वार गॉड साइन का मेंबर हूँ और जब मैं फैन देश जाऊँगा तो पक्का एल्डर्स मेरी कल्टीवेशन बढ़ाने में मदद करेंगे और मैं फिर तुमसे शादी करूँगा। पता नहीं तुम बूढ़ी तो नहीं हो गई होगी, अगर तुम बूढ़ी हो गई होगी तो मैं तुमसे शादी भी नहीं करूँगा। वैसे तुम इतनी ज़्यादा पावरफुल हो गई होगी और पावरफुल बढ़ने के साथ तुम्हारी एज भी नहीं बढ़ी होगी। मैंने भी अपनी एज ना बढ़ने का जुगाड़ कर लिया है। मैंने इस फॉरेन वर्ल्ड में अपने लिए कुछ पिल्स को ढूंढा है। ये सारी पिल्स एक पचास साल या साठ साल जिनकी उम्र बूढ़ी हो चुकी है, वो अगर ये बंदा इन पिल्स को खा ले तो इनकी एज रिकवर हो जाती है और उनकी पूरी बॉडी फिर से बीस साल के लड़के की तरह हो जाती है। और मैंने कुछ पिल्स खाई और कुछ पिल्स अपने दोस्त को दिया है। और माइलिंग सोचता है कि स्टार गॉड साइन में अब केवल दस ही मेंबर्स बचे हुए हैं और पता नहीं वो सारे मेंबर्स कहाँ कहाँ अलग थलग हो गए हैं। और जब मैं पक्का फैंग देश वापस जाऊंगा तो पता नहीं लोग मुझे हीरो समझेंगे भी नहीं। यहाँ तो मेरी कल्टीवेशन भी नहीं बढ़ी है। फैंगलिंग सोचता है चलो भाई थोड़ा सा कहीं से सुरक्षित जगह ढूंढकर छुप लिया जाए, वरना फिर से स्पेस दरार मेरे पीछे ना आ जाए। और यही सब सोचकर वह जैसे ही आगे बढ़ने वाला होता है, दो काले कपड़े पहने हुए बंदे काफी स्पीड के साथ सीधे उसे घेर लेते हैं। माइंगलिंग उनकी तरफ देखता है और वह तुरंत समझ जाता है ये लोग तो काफी खतरनाक डाकू हैं जिनकी पावर उसी काफी ज्यादा हाई है। अगर माइलिंग इनसे लड़ने की कोशिश भी करता है तो पक्का वह जान से मारा जाएगा। माइलिंग अभी मरना नहीं चाहता था, इसीलिए वह उन दोनों डाकुओं से कहता है अरे, अरे तुम लोग मुझे मारो मत, मैं तुम्हें अपना सारा सामान दे देता हूँ और मैं अपने पास भी एक भी ट्रीजर नहीं रखूंगा, तुम चाहो तो प्लीज मुझे छोड़ दो। और वहां पर जो माइलिंग होता है वह तुरंत अपने पास से अपने सारे ट्रीजर्स को निकाल कर एक चोर की तरफ फेंक देता है। वहां पर वो दोनों चोर माइलिंग की इस हरकतों को देखकर वो काफी ज्यादा हंसने भी लगते हैं और कहते हैं ठीक है जाओ जाओ, हम तुम्हें नहीं मारेंगे। वहां पर माइलिंग काफी ज्यादा खुश हो जाता है और कहता है जान बची, और वह तुरंत वहां से जैसे ही आगे बढ़ने वाला होता है वहां पर एक चोर उसके पेट में अपनी तलवार घोंप देता है। माइलिंग तुरंत वहीं पर मारा जाता है। दरअसल गाइस इन दोनों चोरों ने यह डिसाइड किया था कि अगर उन्होंने किसी बंदे पर अटैक किया तो जिसे जो भी खजाना मिलेगा वह वही बंदा रख लेगा। और यहाँ पर माइलिंग ने एक चोर को सारे खजाने दे दिए थे, जिसे दूसरा चोर काफी ज्यादा गुस्सा हो गया था और वह तुरंत माइलिंग के पीछे मुड़ते वह तुरंत उसे जान से मार देता है और वहां से वो दोनों चोर चले जाते हैं। माइलिंग की बॉडी अब इस फॉरेन वर्ल्ड में ऐसे ही मर चुकी थी। तभी अचानक से माइलिंग के जस्ट बगल में वहां पर वहां की सारी अजीब जो दीवारें होती वो चमकने लगती हैं। पूरे फॉरेन वर्ल्ड में अजीब सी रोशनियां उठने लगती हैं, चारों तरफ बहुत ही खतरनाक लहरें चलने लगती हैं और अचानक से वहां पर स्पेस दरार प्रकट होती है। और ये स्पेस दरार काफी ज्यादा अजीब थी। दरअसल ये जहां पर वांगलिंग के अटैक से ये स्पेस दरार बनी थी। वांगलिंग की सोल भी इस समय काफी ज्यादा कमजोर थी। वांगलिंग तुरंत उस वर्ल्ड से बाहर निकलता है और तुरंत वह देखता है कि उसके सामने एक लाश पड़ी हुई है। वांगलिंग तुरंत उसकी बॉडी में चला जाता है और थोड़ी देर में वह जो माइलिंग की लाश होती है वह ज़िंदा हो जाती है। वहाँ पर वांगलिंग चिल्लाता है, टैंगुआन, मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं, मैं तुझसे बदला लेने के लिए आ रहा हूँ। वहाँ पर माइलिंग की बॉडी से बहुत ही खतरनाक एनर्जी निकलने लगती है। और गाइस आप लोग को याद होगा कि वांगलिंग ने पूरे उस वर्ल्ड में 700 सालों तक उस वर्ल्ड पर लगातार अटैक्स की बरसात कर दी थी, जिससे फॉरेन वर्ल्ड पूरा हिलने लगा था और फॉरेन वर्ल्ड में बहुत सारी स्पेस दरारें बनी थी। वांगलिंग की सोल एनर्जी बाहर निकली थी और उन सोल एनर्जी ने बहुत सारी एनर्जीज ट्रीजर्स का फॉर्म ले लिया था और ये सारे इस फॉरेन वर्ल्ड में और कुछ बाहर के दुनिया में थी। वहाँ पर जितनी भी इस टाइम फॉरेन वर्ल्ड में वांगलिंग की एनर्जी होती है, तुरंत वांगलिंग उन सारी चीज़ों को इकट्ठा करने लगता है। पूरे फॉरेन वर्ल्ड में बहुत सारी तेज रोशनी चमकने लगती है और वांगलिंग की एनर्जी जहाँ जहाँ भी थी वो तुरंत आकर वांगलिंग की फिर से सोल में समाने लगती है, जिससे वहाँ पर तुरंत उसकी काफ़ी ज़्यादा सोल फिर से बढ़ने लगती है। वहाँ पर माइलिंग की बॉडी में वांगलिंग अपनी पूरी बॉडी को सही से फिट नहीं कर पा रहा था और यहाँ पर वांगलिंग अपनी पूरी सोल एनर्जी को पहले वापस पाने की कोशिश करने लगता है। वांगलिंग ऐसा करता ही रहता है, उसकी सोल फिर से अपना नया आकार जो उस वर्ल्ड में थी, जो काफी ज्यादा खतरनाक थी, वही आकार लेने लगती है। और हमें जस्ट वांगलिंग के बगल में दिखाया जाता है, जहां पर वांगलिंग ने स्पेस दरार बनाई थी, उसी के अंदर से बहुत सारे उस स्पेस वर्ल्ड के क्रिएचर्स इस फॉरेन वर्ल्ड में आने लगते हैं, जो वांगलिंग पर कभी अटैक किया करते थे। वांगलिंग इस समय अपनी कल्टीवेशन कर रहा था। यहाँ पर जितने भी सोल क्रिएचर्स होते हैं वो सारे लोग फॉरेन वर्ल्ड में फैल जाते हैं। फॉरेन वर्ल्ड में वो सारे कल्टीवेटर्स को मार दे रहे थे। कोई भी इतना पावरफुल कल्टीवेटर नहीं था कि उन क्रिएचर्स का सामना कर सके। और वहीं पर वांगलिंग अपनी सोल एनर्जी को फिर से इकट्ठा कर रहा था और हमें दिखाया जाता है कि उसी स्पेस दरार के अंदर से वही तीन सोल्स बाहर निकलती हैं जो स्पेस वर्ल्ड में वांगलिंग के बराबर की पावर रखती थी। वो सारे लोग इधर उधर देखने लगते हैं। फॉरेन वर्ल्ड अब कभी भी ध्वस्त हो सकता था। तभी वहां पर कुछ क्रिएचर्स वांगलिंग को देखते हैं। वो लोग वांगलिंग से डर भी रहे थे, लेकिन कुछ टाइम बाद वो लोग अपनी थोड़ी सी झिझक को साइड रखते हैं और वो तुरंत वांगलिंग पर अटैक कर देते हैं। वांगलिंग अपनी आंखों को खोलता है और तुरंत जमीन पर एक हाथ मारता है और वहां पर जितनी भी खतरनाक क्रिएचर्स वांगलिंग पर अटैक कर रहे थे तुरंत उनकी सोल नष्ट हो जाती है और उनकी सोल पावर तुरंत वांगलिंग की फिर से बॉडी यानी माइलिंग की बॉडी के अंदर जो वांगलिंग की सोल थी उसके अंदर जाकर समा जाती है और वहां पर वांगलिंग की फिर से सोल अपनी पावर को धीरे धीरे ग्रहण करने लगती है। तभी वहां पर जो तीन पावरफुल सोल्स आत्माएं आए हुए थी उनमें से एक वांगलिंग से संपर्क करता है। वांगलिंग उनकी मैसेज को ध्यान से देखता है और वो सोल क्रिएचर्स बोलता है, नजात आत्मा भक्षक, नवजात आत्मा भक्षक, मुझे विश्वास नहीं होता कि तुम इतने ज़्यादा पावरफुल हो कि तुम उस वर्ल्ड में दरार बनाकर उसको तोड़ने में सक्षम थे। वैसे तुम जानते हो कि ये फॉरेन वर्ल्ड समाप्त होने वाला है और हम आत्मा भक्षक का काम है फॉरेन वर्ल्ड जो खत्म हो रहे हैं उनको खाकर अपनी पावर्स को बढ़ाना। अगर हम इस वर्ल्ड को नहीं खाएंगे तो कोई और आत्मा भक्षक ये कर देगा जो और कहीं से आ जाएगा। तो मुझे विश्वास है कि तुम भी हमारे रास्ते में रोड़ा नहीं डालोगे, क्योंकि तुम भी तो एक आत्मा भक्षक ही हो ना। वहां पर जो Wang Lin होता है वो आत्मा भक्षक नाम सुनकर काफी ज्यादा शौक में था, क्योंकि उसने आज तक ऐसा कोई भी नाम या किसी भी लोग के बारे में नहीं जाना था जो इतने ज्यादा पावरफुल होते हैं। उसने तो नाम ही ये पहली बार सुना था और उसे पता नहीं कब वो आत्मा भक्षक बन गया। वहां पर जो Wang Lin को माइलिंग की यादों से पता चला था कि यहाँ से कुछ दूर बाद एक टेलीपोर्टर है जो दो दिन बाद खुलने वाला है, इसीलिए Wang Lin को वहां पर एक अच्छा सा मौका मिल सकता है जिससे वो इस फॉरेन वर्ल्ड से फिर से रियल वर्ल्ड में जा सके। वहां पर जो Wang Lin होता है फिर से उन तीन महान सोल्स को संदेश भेजता है कि मुझे विश्वास है कि आप लोग थोड़ा सा इस काम को धीरे करेंगे। वैसे मैं आपके काम में कोई रोड़ा नहीं बनूंगा, बस मैं चाहता हूं कि आप लोग थोड़ा सा इसे धीरे करें। वहां पर वो तीनों आत्माएं भक्षक कहती हैं ठीक है, हम तुम्हारी इस बात को तो मान ही सकते हैं, और वैसे भी ये जो सारे क्रिएचर्स यहाँ पर आए हुए हैं ये तो हमारा खाना भी है, और वैसे इन सोल्स क्रिएचर्स की हिम्मत कैसे हुई एक आत्मा भक्षक पर अटैक करने की। चलो कोई बात नहीं, अब हम, हम अपना काम करते हैं। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। नेक्स्ट एपिसोड जल्दी हमारे चैनल पर अपलोड कर दिया।